हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप कैसे अपने मोबाइल फ़ोन की मदद से YouTube पर Live Streaming कर सकते हो। यदि दोस्तों आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना। आज की इस वीडियो में हम आपको लाइव प्रूफ मोबाइल फ़ोन की मदद से Live Streaming करके बताएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना। Let's start the video.
अब दोस्तों आपको Live Streaming करने के लिए YouTube का ऑफिशियल ऐप होता है, उसको ओपन कर लेना है। देख सकते हो मैंने YouTube का ऑफिशियल ऐप को ओपन कर रखा है। अब दोस्तों आपको यहाँ पर जो नीचे की साइड ऑप्शन मिल रहा है प्लस का, इस पर क्लिक कर देना है। Then आपके सामने ऑप्शन मिल रहा है गो लाइव का, देख सकते हो थर्ड नंबर पर ऑप्शन है गो लाइव। तो दोस्तों इस गो लाइव के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। ये ऑप्शन दोस्तों आपके मोबाइल में तभी ओपन होगा जब आप अपने YouTube चैनल पर 50 सब्सक्राइबर कंप्लीट कर लोगे। यदि दोस्तों आप अपने YouTube चैनल पर 50 सब्सक्राइबर कंप्लीट कर लोगे तो आप Live Streaming कर सकते हो अपने YouTube चैनल पर। अब आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल रहा है टर्न ऑन, इस पर क्लिक कर देना है। देख सकते हो दोस्तों Live Streaming ऑन हो चुकी है। यहाँ पर मेरा फेस भी दिख रहा होगा आपको। अब दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर आपको डालना है टाइटल। यदि दोस्तों आप मोबाइल की स्क्रीन की Live Streaming करना चाहते हो तो इस टॉपिक पर हमने ऑलरेडी एक वीडियो बना दी है, उस वीडियो की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आज की इस वीडियो में हम आपको जो लाइव वीडियो बनाते हैं वो बताएंगे आपको कि कैसे बनाई जाती है, जिसमें आपका फेस दिखता है ना कि स्क्रीन। तो दोस्तों यहाँ पर लिख देते हैं जैसे कि डेमो टाइटल में आप लिख सकते हो, देख सकते हो यहाँ पर आपको टाइटल डालना है, तो मैं लिख देता हूँ डेमो लाइव। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर देख सकते हो लिख दिया है डेमो लाइव। अब आपको जो राइट का ऑप्शन दिख रहा है इस पर क्लिक कर देना है। देख सकते हो दोस्तों आप यहाँ पर आपको नेक्स्ट कर देना है। जो भी यहाँ पर देख सकते हो सेटिंग दी गई है, इनको यदि आप करना चाहो तो चेंज भी कर सकते हो। जो भी सेटिंग आपको लगे कि चेंज करना है अपने हिसाब से, जैसे कि वीडियो को पब्लिक नहीं करना है, हमें अनलिस्टेड करना है तो आप अनलिस्टेड भी कर दे कर सकते हो। हम पब्लिक ही रहने देते हैं। तो दोस्तों आपको जो नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन दिख रहा है इस पर क्लिक कर देना है। देख सकते हो नेक्स्ट पर क्लिक करते ही जो थंबनेल होता है उसको सेट करना है। तो दोस्तों हमारा यहाँ से थंबनेल भी सेट हो चुका है। यदि आपको थंबनेल सेट चेंज करना है तो ये पेंसिल का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक करके आप थंबनेल भी चेंज कर सकते हो। हमें चेंज नहीं करना है, हम डायरेक्ट गो लाइव कर देते हैं। जो आपको नीचे ऑप्शन दिख रहा है गो लाइव, इस पर क्लिक कर देना। Rotate to stream in landscape. तो दोस्तों आपको यहाँ पर अपने मोबाइल की स्क्रीन लैंडस्केप करनी पड़ेगी, तो आपकी ये Live Streaming स्टार्ट हो जाएगी।
और यहाँ से आप पोर्ट्रेट मोड में भी स्टार्ट कर सकते हो, नीचे लिखा है स्ट्रीम इन पोर्ट्रेट, देख सकते हो। तो दोस्तों हम पोर्ट्रेट मोड में ही लाइव स्ट्रीमिंग करेंगे, लैंडस्केप मोड में नहीं करना है हमें। तो पोर्ट्रेट में यदि आपको लैंडस्केप में करना है तो हमने बता ही दिया कि मोबाइल को रोटेट कर लेना, आपकी लैंडस्केप मोड में हो जाएगी। तो यहाँ पर हम पोर्ट्रेट पर क्लिक कर देते हैं। देख सकते हो गोइंग लाइव होने लगा है और आपकी लाइव स्ट्रीमिंग स्टार्ट हो चुकी है। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर आपको ऑप्शन भी आ चुका है लाइव, और देख सकते हो छः सेकंड हो भी चुकी है। यहाँ से आप देख सकते हो कि कितने लोग आपको देख रहे हैं, जीरो लिखा है जहाँ पर। उसके बाद आपके सामने ऑप्शन है जीरो लाइक, तो दोस्तों आप यहाँ से लाइक चेक कर सकते हो। और यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों आपको कमेंट का ऑप्शन दिख रहा है। यहाँ पर यहाँ पर आप कैमरा चेंज कर सकते हो यदि आपको बैक करना है, और यहाँ से इफेक्ट वगैरह और ऑप्शन दिए गए हैं। तो दोस्तों इस प्रकार आप अपने मोबाइल फ़ोन की मदद से लाइव स्ट्रीमिंग कर सकते हो। आज की इस वीडियो में हमने आपको बता दिया है। यदि आपको अब लाइव स्ट्रीमिंग ऑफ करनी है तो एक क्रॉस का आइकन दिख रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों ये ओके कर देना और अब आपकी live streaming as a video save हो जाएगी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने आपको बताया है, यहाँ से आप एनालिसिस देख सकते हो कि कितने लोगों ने आपको देखा लाइव में, वॉच टाइम कितना मिला, सब्सक्राइबर कितने जुड़े, ये सब चेक कर सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना, क्योंकि आज की इस वीडियो में हमने आपको लाइव प्रूफ बताया है कि अपने मोबाइल फ़ोन से लाइव स्ट्रीमिंग कैसे करें। यदि आपको ये वीडियो पसंद आए हो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद दोस्तों।